आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसा ओयल शेयर करने जा रहे हूं जिससे अगर आप मेरे बताय हुए तरीके से बनाते हैं तो ये एक चमतकारी ओयल बन जाता है और ये आपके बालों की ग्रोथ को चारगुना तेजी से प्रमोट करता है इसे लगाने के बाद आपके बाल ना सि जो हियर फॉल की प्रॉबलम है वह बहुत ही जादा बढ़ गई है बालों में ऐसे स्कैल्प में पैचस पढ़ जाते हैं और कंकी में भर भर के बाल आते हैं बाल ड्राई हो जाते हैं कुछ लोगों के बालों की ग्रोथ तो इतनी जादा रुख जाती है कि उनके बाल इंग्रीटियंट्स से बनने वाला तेल नहीं है बलकि आप किछिन में रखी हुई और से तैयार कर सकते हैं अगर आपके स्कैल्प में इस तरीके के पैचस पढ़ गए हैं जिसे ऐलोपेशिया बोलते हैं तब भी आप इस ओल को आराम से यूज कर सकते हैं बच्चे बड़ जिसका चमतकार मैंने खुद देखा है और मैं इसे रेगुलर यूज कर रही हूँ और आप सभी जानते हैं कि हमारे जो सर से स्कैल्प से आगे से जैसे बाल चले जाते हैं हमारी ग्रोथ वहां पर लड़के हूँ चाहे लड़किया हूँ हर किसी के बालों की ग्रोथ आज क चाहते हैं तो अभी से अपने खाने पीने में चेंजेस कर लीजिए ड्राइफ रूट्स खाईए जो ग्रीन वेजटेवले वो खाईए आवला खाईए हियर फॉल की प्रॉब्लम अगर आपको हो रही है सगर कंजी खाईए गाजर खाईए जो भी जमीन से उपजाओ फल फ इक ऐसा ओयल होता है जो बालों के लिए किसी वर्दान से कमनी होता है लेकिन आजकल के फैशनेवल टाइम में सबसे एफेक्टिव चीजों पर ध्यानी मी रेते हैं तो मस्टर्ड ओयल जो होता है आपके बालों के ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत ही बेनिफिशल होता है लेकिन इसमें हम कुछ और मैजिकल इंग्रिडियंट कर देंगे जिससे कि आपके बालों की ग्रोथ को चार गुना दस गुना तेजी से बढ़ाने में आपकी हेल्प करेगा तो इसमें सबसे पहले हमने यह लिया है मेथी दाना मेथी दाने को हमने मिक्सी में अच्छे त मेथी दाना जो होता है आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए बहुत ही जादा बैनिफिशल होता है और साथ साथ आपके जड़ों को भी स्ट्रॉंग बनाता है सेकंड हमने इसमें यूज किया है हिबिस्किस पावडर यानि कि गुड़हल का जो पावडर होता है वो हमने इसमें यूज किया अगर आपके पास गुड़हल के फूल हो आपके घर में लगे हो तो आप डारेक्ट गुड़हल के फूल भी एड़ कर सकते है इसमें गुड़हल का जो पावडर होता है यानि कि हिबिस्किस जो फूल होता है वो आपके बालों की ग्रोथ को आपके की फॉंगे। लेकिन यह आपके बालों के लिए भी वरदान से 14ैंसे कंने हैं कि इसे यूज करना आपको आना छागी तो आगर पाप इसमें उझेत है कि युइंड यह दो पता कर जादा नहीं लास्ट में हमने समें कैस्टर ओयल का यूज कि आप सभी जानते हैं कि बालो की ग्रोथ को वढ़ाता है पैचेस को कखतम करता है स्केल्प से और आपकी ग्रोथ एक दम अभल गई है ना बड़ नी रहें आपके बाल उसे भी है तो आप काफी देड तक करना होगा कम से कम पान से 10 मिनिट तक आपको इस प्रोसेस में इसे रखना होगा तो आप देख सेकते हैं इस तरीके से एक पैन में मैंने आधा पानी लिया है और यह जो मारा बरतन है वह थोड़ा सा बड़ा है तो आपको भी ऐसी बड़ा बरतन लेन यानि के ग्लास के गहरा होता है और वह अगर पानी में इस तरीके से रखेंगे तो कोई भी नुक्सान नहीं होगा या फिर पानी की कॉंटिटी जो हो भगोने में कम रखें बस उबलता रहे पानी और वह और बिल्कुल ना जाए इस बात का आपको ध्यान रखना है अब आ अगर इसे डवल वॉल की हैथ से वाइल नहीं करना जाते हैं तो आपको इस्याडिय को तयार करने में अब हैं हुआ है ग्याट करने में कं सक्कम सात आप दिन लगाए धूप में रखें निशे दूआ हो गारहा है तो अगर अफ़ कि अ यह स्यर्हां आप और इस अदु capable भ बड़ा रखा था और भगोने में आपको आधा पानी एड़ करना है तो ऐसे आप बहुत जादा पानी एड़ नहीं कर सकते हैं और इससे क्या होता है जो चीजें हैं इंग्रिडियंट्स हैं वो बिल्कुल भी जलते नहीं हैं किसी भी तरीके की नुकसान नहीं होता है और बह गरम करके भी लगाते हैं तो आपके बाल सफीद नहीं होंगे और हमारी रेमिडी बनके तयार हो चुकी है और हमने इसे डवल वाइलर की हेल्फ से इसलिए भी बनाया है ताकि जो हमारे इंग्रिडियंट्स हैं वो बिल्कुल भी जले नहीं अगर डारेक्ट आप करेंगे गैस पे तो यह जो इंग्रिडियंट हैं वो बिल्कुल जल जाएंगे क्योंकि यह सारे पाउडर फॉर्म में होने की वज़े से जो ऑईल है इन सबी चीजों को बुरी तरीके से जला देगा तो इसलिए हमने इसे डवल वाइलर के हेल्प से आपको बोला है बनाने के लिए और हमने खुद भी बनाए या फिर जैसे कि मैंने आपको बता है आप इसे धूप में रखकर बना सकते हैं तो यह हमारा ऑईल जो हो बिल्कुल बन के तयार हो चुका है और इसमें बहुत ही अच्छी खुश्बू भी आ रही है क्योंकि यह जितनी भी गुट प्रॉपरटी हो तो आपको इसे पूरे स्केल्फ में अपने अच्छे तरीके से ओईलिंग करनी है आप बच्चे हो बड़े हो कोई भी हो मेल फीमेल हर कोई इस ओईल को अराम से यूज़ कर सकता है और आपको इसे कम से कम चार से पांच घंटे अराम से लगा कर रखना होगा अगर आप अगर आप इसका बहुत अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो आपको इसे कम से कम चार से पांच घंटे तो लगाकर रखना ही होगा यह मैं कम से कम बोल रही हूं ठीक है और यह आपके बालों की ग्रूथ को बहुत ही जादा तीजी से बढ़ाता है इसके इंग्रिडियंट ज हैं वह थilड़ों को बहुत ही जादा स्ट्रॉंग करते ही यह फॉल की प्रॉबलम से बहुत ही जल्दी चुटकारा दिल लाव देते हैं और आप लोग कायए और अपके बालों की साथ-प्रूद obs पसुद्ष ऐसो बहुत ज़या की सुखी हो गयी है तो इसलिए आप इसे बहुत ही अच्छी तरीके से चंपी करने हैं मसाज करने में और यह बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है अगर आपका ब्लड सेर्कूलेशन जो हो बहुत ही तेज हो जाता है और इसे आपको कम से कब चार पांज गंटे लगा कर रहा है उसकी बाद जो भी आप शैंपू सब्सक्राइब जरूर कीजेगा